Welcome to QrioctyBox. मेरा नाम है nilay srivastava और आज के जो लेक्चर का टॉपिक है हमारे पास वो है कंपनसेशन। तो कंपनसेशन क्या है? ट्रांसमिशन लाइंस में एक सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट ये होती है कि जो वोल्टेज है रिसीविंग एंड पे वो कुछ लिमिट्स में होनी चाहिए, ज़्यादा वेरी नहीं करनी चाहिए। ज़्यादा वेरी ना करने का मतलब है कि वोल्टेज रेगुलेशन अच्छी हो, ठीक है। तो कंपनसेशन से हम ये अचीव करने का ट्राई करते हैं। अब कंपनसेशन दो तरीके के हैं, पहला है सीरीज़ कंपनसेशन, दूसरा है शंट कंपनसेशन। तो सीरीज़ कंपनसेशन में जो रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं जैसे सीरीज़ कैपेसिटर, वो ट्रांसमिशन लाइन में सीरीज़ में लगा दिया जाता है। सीरीज़ में लगाने से क्या होता है कि ट्रांसमिशन लाइन की इम्पीडेंस जो है वो कम हो जाती है और इम्पीडेंस कम होने की वजह से जो ट्रांसमिशन लाइन के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप है वो कम हो जाता है। वोल्टेज ड्रॉप कम होने का मतलब क्या है कि रिसीविंग एंड पे हमें अच्छी वोल्टेज रेगुलेशन मिलेगी, ठीक है। दूसरा क्या है, shunt compensation. Shunt compensation mainly power factor improvement के लिए होता है। अब हमारे पास आ, कुछ केसेस है कंपनसेशन के, तो हम एक एक करके उन सारे केसेस को आ, देखेंगे और ये देखेंगे कि सर्ज इम्पीडेंस और सर्ज इम्पीडेंस लोडिंग इन पे क्या फ़र्क पड़ता है, किस तरह से ये चेंज होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम विथआउट कंपनसेशन लाइन में सर्ज इम्पीडेंस और सर्ज इम्पीडेंस लोडिंग कैसी होती है उनके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो पहला है without compensation. Without compensation line, अगर मैं नो लोड मान रहा हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली लाइन का मॉडल ये बना सकता हूँ मैं, एक L और एक C, ठीक है। ये VR है और ये VS है, ठीक है। इसको ग्राउंड पे रख देते हैं, ये ये C है। अब इसमें ZS क्या होगा, सर्ज इम्पीडेंस। मैं ZS not लगा रहा हूँ ताकि नॉट का मतलब है कि विथआउट कंपनसेशन वाला केस है। ये होगा root L by C, surge impedance root L by C होता है। और SIL क्या होगा, वो होगा V L square by Z S naught, ठीक है, V L square by Z S naught. V L square क्या है, जो रिसीविंग एंड की लाइन वोल्टेज है वो है, ठीक है। तो without compensation Z S naught और एस आई एल नॉट ये दोनों चीज़ें हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहला केस लेके चलते हैं जो है series capacitor compensation, C S E compensation. नाम से ही पता लग रहा है कि कैपेसिटर लाइन में सीरीज में लगना चाहिए, ठीक है। तो इसका हम डायग्राम बनाते हैं, इंडक्टर और सीरीज में एक कैपेसिटर और एक शंट कैपेसिटर तो होगा ही लाइन में, ठीक है। ये VR, ये C है, ये हमारा CSE है और ये L है। अब हमें इसकी सर्ज इम्पीडेंस निकालने के लिए क्या करना है, जो सीरीज़ में एलिमेंट है उनका इक्विवेलेंट इंडक्टेंस निकालना है, ठीक है। इसको मुझे L equivalent से रिप्लेस करना है, ठीक है। तो अगर मैं इसको L equivalent से रिप्लेस करता हूँ तो मेरा कुछ डायग्राम ऐसा बनेगा।
ये एल इक्विवेलेंट हो गया, ये सी हो गया। अगर और इस केस के हिसाब से, मतलब इस वाले डायग्राम के हिसाब से जेड एस कितना होगा, ठीक है, मैं जेड एस वन लिख देता हूँ, हाँ ये पहला केस है तो जेड एस वन लिख देता हूँ। जेड एस वन कितना होगा, एल इक्विवेलेंट बाय सी, है ना, एल इक्विवेलेंट बाय सी होगा, ठीक है। और ये दोनों केस हैं सिमिलर ही, एक ही चीज़ है, सिमिलर क्या मतलब सेम ही चीज़ है, ठीक है। तो अब हमें एल इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालनी है तो जेड एस वन आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। अब एल इक्विवेलेंट वाले की अगर हम इंपिडेंस निकालें, ठीक है, जो सीरीज में एल इक्विवेलेंट है उसकी इंपिडेंस निकालें तो वो क्या होगा, जे ओमेगा एल इक्विवेलेंट, ठीक है। और इसकी इंपिडेंस निकालें तो वो कितना होगा, वो होगा J omega L minus J by omega C S C, है ना, ये होगा। और ये दोनों इंपिडेंस बराबर होंगी क्योंकि एक ही चीज़ है, ठीक है। अब मैं right hand side J omega बाहर ले लेता हूँ, ठीक है। तो मेरे पास अंदर क्या बचेगा, जे ओमेगा एल बाहर ले लेता हूँ, तो मेरे पास अंदर क्या बचेगा, one minus one divide by omega square L omega square L C S C, ठीक है। अब आ, दोनों तरफ राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में जे ओमेगा से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास एल इक्विवेलेंट आएगा L one minus K S C, जहाँ पे के एस सी क्या है, के एस सी है one by omega square L C S C, ठीक है। ये आ गया मेरे पास। तो अब मैं यहाँ से देखूँ जेड एस वन कितना आ रहा है, जेड एस वन आ रहा है root L equivalent by C था, root L equivalent by C होने का मतलब है root L by C one minus K S C, ठीक है। इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, root L by C into root one minus K S C. इसका क्या मतलब है, रूट एल बाई सी क्या था, रूट एल बाई सी था Z S naught, Z S naught root one minus K S C, ठीक है। तो जेड एस वन कितना आया, Z S naught root one minus K S C, ठीक है। इसके साथ आगे बढ़ते हैं, जेड एस वन कितना आया हमारे पास, Z S naught root one minus K S C. अब के एस सी जो है उसकी वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में ही होनी चाहिए, ठीक है, ज़ीरो से वन के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। क्यों होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये वन से बड़ा हो गया तो रूट के अंदर हमारे पास एक नेगेटिव टर्म आ जाएगी, और नेगेटिव ऑफ नेगेटिव का अगर हम रूट लेते हैं तो इमेजिनरी टर्म है, और हमें पता है कि जबकि जो सर्ज इंपेडेंस होती है वो एक रेजिस्टिव है, है ना, रेजिस्टिव एलिमेंट है। रूट एल बाई सी जो आता है वो एक रेजिस्टिव एलिमेंट आता है, ठीक है। और अगर वो रेजिस्टिव है तो उसमें इमेजिनरी का कोई मतलब बनता नहीं। तो के एस सी क्या होना चाहिए, के एस सी वन से कम होना चाहिए, ठीक है। और ज़ीरो से बड़ा तो होगा ही होगा, क्योंकि जितनी भी यहाँ पे चीज़ें हैं के एस सी में क्या क्या वैल्यू है, one by omega square L C S C, ठीक है, इनमें से कुछ भी नेगेटिव नहीं होता, ठीक है। तो के एस सी पॉजिटिव तो होगा, यानी ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए और वन से छोटा होना ही चाहिए।
ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, आ, इसका मतलब ये है कि ये जो ब्रैकेट है root one minus K S C का, ठीक है, root one minus K S C का जो ब्रैकेट है, इसको जब मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है, root one minus K S C, ये लेस देन वन आएगा, है ना, ये लेस देन वन आएगा root one minus K S C. तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि Z S one less than Z S naught होना चाहिए। अगर ये लेस देन वन आएगा, ठीक है, तो मैं लेस देन वन का क्या मतलब है, कुछ ऐसा फ्रैक्शन होगा, कोई कोई भी लेस देन वन वाली वैल्यू ले लेते हैं, Z S naught into one by three लेता हूँ, ये लेस देन वन है, ठीक है। अगर Z S naught into one by three कर रहा हूँ मैं, ये जेड एस वन के बराबर है, तो जाहिर सी बात है ना कि Z S naught greater than Z S one है, है ना। तो वही केस यहाँ पर है, अगर one minus K S C one से छोटा है तो Z S one less than Z S naught आएगा, ठीक है। <clears throat> तो हमें क्या मिल गया कि Z S one is less than Z S naught. अब हम देखते हैं कि सर्ज इंपेडेंस लोडिंग पे क्या फ़र्क पड़ेगा। सर्ज इंपेडेंस लोडिंग क्या होगी, वो होगी V L square divide by Z S one, ठीक है। और जेड एस वन कितना आया है, जेड एस वन आया है Z S naught root one minus K S C, ठीक है। V L square by Z S naught कितना था, एस I L not था, है ना, divide by root one minus K S C, ठीक है। तो हमारे पास दो इंपॉर्टेंट इक्वेशन आई है, एक तो S I L one equal to S I L naught divide by root one minus K S C और एक Z S one equal to Z S naught into root one minus K S C. हमने देखा कि Z S one Z S naught से छोटा है, यानी सर्ज इंपिडेंस कम हो गई है, ठीक है। और हम यहाँ देखेंगे सर्ज इंपिडेंस लोडिंग में तो one minus K S C denominator में है। अब डिनोमिनेटर जितना कम होता जाएगा फ्रैक्शन उतना बढ़ता जाएगा। इसका मतलब S I L one greater than है एस I L not, यानी सर्ज इंपेडेंस लोडिंग बढ़ गई। सर्ज इंपेडेंस लोडिंग बढ़ने का क्या मतलब है कि ट्रांसमिशन लाइन की पावर कैरिंग कैपेसिटी बढ़ गई। पावर कैरिंग कैपेसिटी बढ़ने का ये मतलब है कि अब पावर, अब ट्रांसमिशन लाइन जितनी पावर वो पहले सप्लाई कर रहा था अब भी वो उतनी सप्लाई कर रहा होगा, लेकिन कम टॉर्क एंगल पे सप्लाई कर रहा होगा। और कम टॉर्क एंगल पे सप्लाई करने का मतलब ये है कि POWER_SYSTEM की स्टेबिलिटी इंक्रीज हो गई है, ठीक है। तो आपको अब क्या ध्यान रखना है कि अगर सर्ज इंपेडेंस लोडिंग बढ़ी, ठीक है, सर्ज इंपेडेंस लोडिंग में बढ़ावा आया, तो इसका मतलब है कि पावर की ट्रांसमिशन लाइन की POWER_SYSTEM की स्टेबिलिटी बढ़ चुकी है, ठीक है। क्यों बढ़ चुकी है? क्योंकि सेम पावर ट्रांसमिट हो रही है कम टॉर्क एंगल पे, ठीक है। तो ये कौन सा केस था? ये था सीरीज सीरीज कैपेसिटर कंपनसेशन। और इसमें हमने क्या रिजल्ट निकाला? रिजल्ट निकाला POWER_SYSTEM स्टेबिलिटी इंक्रीजेस। और मैंने आपको कहा था कि कंपनसेशन वोल्टेज ड्रॉप कम करने के लिए यूज़ होता है सीरीज कंपनसेशन मेनली, तो ये सीरीज कंपनसेशन ही था। सर्ज इंपेडेंस आप देखेंगे तो कम हो गया है, कम होने अगर इंपेडेंस कम हो गया तो वोल्टेज ड्रॉप कम हो गई, वोल्टेज ड्रॉप कम हो गई तो रिसीविंग एंड में ज़्यादा वोल्टेज मिलेगी, या फिर हम कह सकते हैं कि वोल्टेज रेगुलेशन ज़्यादा अच्छी होगी, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट केस जो है वो है शंट कैपेसिटर का, सी एस एच कंपनसेशन। ठीक है, तो सी एस एच कंपनसेशन में आ, नाम से ही पता लग रहा है कैपेसिटर शंट में लगेगा। तो इसकी जो आ, इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा। एक कैपेसिटर तो नॉर्मली जो रहता ही है और एक और कैपेसिटर, ठीक है, एक कैपेसिटर हमारा C है, एक है सी एस एच, ये है L और यहाँ पे है वी आर, ठीक है, ये है वी एस। ठीक है, अब इसका इक्विवेलेंट सर्किट अगर मैं बनाऊं तो मुझे इन दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन का एक एक ही कैपेसिटर चाहिए। ठीक है, वो आ जाएगा सी इक्विवेलेंट, ये प्लस माइनस वी एस और ये वी आर. ठीक है, यहाँ पे सी इक्विवेलेंट आ गया, ये एल आ गया। इसके हिसाब से जेड एस टू निकालेंगे तो वो क्या आएगा, root L by root L by C equivalent, है ना, root L by C equivalent आएगा। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, हमें बस सी इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालनी है। दो कैपेसिटर अगर पैरेलल में होते हैं तो क्या होता है, उनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस पैरेलल में कैपेसिटेंसेस ऐड हो जाते हैं, यानी सी इक्विवेलेंट कितना है, सी प्लस सी एस एच। ठीक है, अब मैं यहाँ से सी कॉमन ले लेता हूँ तो मेरे पास बनता है one plus C S H by C. ठीक है, अब मैं इसको इस तरह से लिखता हूँ वन प्लस के एस एच, जहाँ पे के एस एच क्या है, के एस एच है सी एस एच बाय सी। ठीक है, अब इसको सब्सटीट्यूट करते हैं और जेड एस टू निकालते हैं। जेड एस टू कितना आ रहा है, जेड एस टू आ रहा है root L by C root, sorry not root, bracket one plus K S H. ठीक है, इसे ऐसे लिख सकता हूँ मैं, root L by C into one by root one plus K S H. ठीक है, इसका क्या मतलब हुआ, ये मतलब हुआ रूट एल बाई सी कितना है, Z S naught divide by root one plus K S H. अब वन प्लस के एस एच जो है, वन प्लस के एस एच जो है ये वन से बड़ा होगा हमेशा, है ना। वन से बड़ा होने का मतलब है डिनोमिनेटर बढ़ रहा है। ठीक है, डिनोमिनेटर बढ़ रहा है, डिनोमिनेटर इंक्रीज होने का मतलब है कि फ्रैक्शन जो है घट रहा है। फ्रैक्शन घटने का मतलब है यहाँ पे कि जो जेड एस टू है हमारा, जेड एस टू है वो लेस देन होगा जेड एस नॉट के, है ना। यहाँ पे हम देखें अगर Z S naught into one by root one plus K S H है। ठीक है, अगर डिनोमिनेटर वन से ज़्यादा होता जा रहा है, अगर मैं के एस एच की वैल्यू बढ़ाता जाऊँगा तो डिनोमिनेटर वन से बढ़ता जा रहा है, अगर वो बढ़ता जा रहा है तो ये पूरा फ्रैक्शन जो है, ये पूरा फ्रैक्शन ये घटता जा रहा है, जितना घटेगा जेड एस टू उतना ही छोटा होता जाएगा, यानी Z S two Z S naught से छोटा है।
ठीक है। अब हम एस आई एल टू निकालते हैं, वो कितना आएगा, वो आएगा V L square divide by Z S two. Z S two की वैल्यू कितनी आई थी, जेड एस टू की वैल्यू आई थी Z S naught divide by root one plus K S H. तो वो root one plus K S H कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, ठीक है, root one plus K S H ऊपर गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, V L square by Z S naught कितना है, V L square by Z S naught है एस आई एल नॉट, और इन टू कितना हो रहा है वन प्लस के एस एच। अब one plus K S H one से बड़ा है, है ना, वन से बड़ा होने का क्या मतलब है कि S I L two S I L naught से बड़ा है, ठीक है। तो इस केस में भी सर्ज इम्पीडेंस जो है वो घट गई और सर्ज इम्पीडेंस लोडिंग जो है वो बढ़ गई। सर्ज इम्पीडेंस लोडिंग बढ़ने का क्या मतलब है, रिजल्ट क्या है, POWER_SYSTEM स्टेबिलिटी इंक्रीजेस, ठीक है, POWER_SYSTEM की स्टेबिलिटी बढ़ गई। अब हमारे पास जो थर्ड केस है वो है shunt reactor compensation, L S H compensation, ठीक है। <coughs> शंट रिएक्टर में शंट में हमारे पास एक रिएक्टर एक्स्ट्रा लगेगा, यहाँ पर इधर वी आर है, इधर वी एस है, ये सी है और ये एल एस एच है, ये एल है, ठीक है। इसका इक्विवेलेंट सर्किट बनाएंगे तो मुझे इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना पड़ेगा, इसको सी इक्विवेलेंट बनाना है, ठीक है, इसको सी इक्विवेलेंट बनाना है। तो मेरे पास ये जो आएगा ये आएगा कुछ ऐसा, ये सी इक्विवेलेंट हो जाएगा और ये एल हो जाएगा। तो जेड एस थ्री जो आएगा वो क्या आएगा, root L by C equivalent, ठीक है, root L by C equivalent. तो हमें सी इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब आ, हम क्या करते हैं इस चीज़ की, ये दोनों शंट में है, शंट में एडमिटेंस कैलकुलेट करना ज़्यादा आसान रहता है, तो हम एडमिटेंस निकालते हैं। तो अगर सी इक्विवेलेंट का एडमिटेंस निकालूंगा तो वो आएगा जे ओमेगा सी इक्विवेलेंट, ठीक है, और इन दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन का निकालूंगा एडमिटेंस तो वो आएगा J omega C minus J by omega L S H, ठीक है। मैं जे ओमेगा सी कॉमन लूंगा यहाँ से, ये आएगा one minus one by omega square C L S H, ठीक है। इधर जे ओमेगा सी इक्विवेलेंट, दोनों तरफ जे ओमेगा से डिवाइड कर देता हूँ, तो मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूँ वन माइनस के एस एच, ठीक है, एल के एस एच एल लिख देता हूँ। हमने के एस एच शंट COMPENSATATION के लिए यूज़ किया था, है ना, तो इसलिए मैं यहाँ पे के एस एच एल लिख रहा हूँ। शंट ये है शंट रिएक्टर कोफिशिएंट, ऐसा नाम दे देता हूँ इसे, ठीक है।
के एस एच एल। और के एस एच एल है क्या? के एस एच एल है one by omega square L C S H, sorry L S H C, C L S H, ठीक है, omega square C L S H, ये के एस एच एल है। सी इक्विवेलेंट आ गया हमारे पास। जेड एस थ्री निकालते हैं, जेड एस थ्री आया L divide by C into one minus K S H L, ठीक है। इसका मतलब है रूट एल बाई सी, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं root L by C into one by root one minus K S H L, ठीक है। रूट एल बाई सी कितना है? रूट एल बाई सी है जेड एस नॉट और ये कितना है one minus K S H L, ठीक है। One minus K S H L one से कम होने वाला है, ठीक है, वन से कम होने वाला है, वन से कम, फ्रैक्शन वन से कम हो रहा है, डिनोमिनेटर वन से कम हो रहा है, ठीक है, फ्रैक्शन नहीं डिनोमिनेटर वन से कम हो रहा है। अगर किसी भी फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर वन से कम हो रहा है तो जो पूरा ओवरऑल फ्रैक्शन है वो इंक्रीज हो रहा है। इंक्रीज होने का मतलब है यहाँ पे सर्ज इंपिडेंस बढ़ गई, Z S three is greater than Z S naught हो गया, ठीक है, ठीक है, Z S three is greater than Z S naught हो गया। और अब हम सर्ज इंपिडेंस लोडिंग निकालेंगे एस आई एल थ्री, तो वो कितना आएगा V L square divide by Z S three, ठीक है। जेड एस थ्री की वैल्यू डालते हैं, जेड एस थ्री की वैल्यू आएगी जेड एस नॉट ऊपर आएगा multiplied by one minus K S H L, one minus K S H L one से कम होने वाला है, ठीक है। ये क्या बना S I L naught into root of one minus K S H L, one minus K S H L का रूट वन से कम होने वाला है, यानी एस आई एल नॉट में हम वन से छोटी क्वांटिटी मल्टीप्लाई कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि S I L three less than होगा एस आई एल नॉट के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे जो सर्ज इंपिडेंस है वो बढ़ गई और जो सर्ज इंपिडेंस लोडिंग है वो घट गई। जो भी हमें अचीव करना होता था हमने वो अचीव नहीं किया, फिर भी हम फिर भी हम ये कंपनसेशन क्यों यूज़ करते हैं? हमें क्या अचीव करना था? हमें अचीव करना था कि वोल्टेज ड्रॉप कम हो, सर्ज इंपिडेंस बढ़ गई है तो वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा हो जाएगी अब लाइन में, है ना। तो ये हम क्यों यूज़ कर रहे हैं? ये हम यूज़ कर रहे हैं फेरेंटी इफेक्ट को काउंटर करने के लिए। फेरेंटी इफेक्ट में क्या होता है कि जो वोल्टेज होती है रिसीविंग एंड पे वो क्या हो जाती है, वो नो लोड कंडीशन या लाइट लोड कंडीशन में सेंडिंग एंड वोल्टेज से भी ज़्यादा हो जाती है, है ना, काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। तो उसको कम करने के लिए, उस इफेक्ट को कम करने के लिए ये कंपनसेशन यूज़ की जाती है। अब आपने देखा कि सर्ज इंपिडेंस बढ़ गई। सर्ज इंपिडेंस बढ़ने का क्या मतलब है? सर्ज इंपिडेंस बढ़ने का मतलब है कि लाइन के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप बढ़ गया। वोल्टेज ड्रॉप बढ़ गया तो वीआर अब कम होने वाला है पहले से, तो हमने फेरेंटी इफेक्ट को थोड़ा बहुत काउंटर कर लिया, ठीक है। तो एलएसएच कंपनसेशन क्यों यूज होता है? To counter Ferranti effect, to counter Ferranti effect, ठीक है।
ठीक है, अब हमारे पास जो फोर्थ केस है वो है C S E C S H compensation, दोनों एक साथ। ठीक है, तो सी एस ई COMPENSATATION में सीरीज में कैपेसिटर लगा था और सी एस एच COMPENSATATION में पैरेलल में कैपेसिटर लगा था, है ना। ये वी आर है, ये वी एस है, ये सी है, ये सी एस एच है, ये सी एस ई है और ये एल है। ठीक है, हमें इसका एल इक्विवेलेंट निकालना है, इसको एल इक्विवेलेंट से रिप्लेस करना है और इसको सी इक्विवेलेंट से रिप्लेस करना है, है ना। अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊंगा, इक्विवेलेंट डायग्राम, तो वो कुछ ऐसा बनेगा, वी आर वी एस, ये सी इक्विवेलेंट होगा और ये एल इक्विवेलेंट होगा। और ये सी इक्विवेलेंट और एल इक्विवेलेंट हम निकाल चुके हैं। ठीक है, एल इक्विवेलेंट कितना आया था हमारे पास, एल इक्विवेलेंट आया था L into one minus K S E, K S E की वैल्यू आपको पता ही है। सी इक्विवेलेंट कितना आया था, वो आया था C into one plus K S H. ठीक है, ये आया था। तो अगर मैं जेड एस फोर निकालूं, वो कितना आना चाहिए, root of L equivalent by C equivalent, जो कितना हो जाएगा root of L by C into root of one minus K S C divide by one minus K S H. ठीक है, रूट एल बाई सी कितना है, जेड एस नॉट है, Z S naught into root one minus K S C divide by root one plus K S S, sorry K S H. ठीक है, न्यूमरेटर कम हो रहा है, डिनोमिनेटर बढ़ता जा रहा है। ठीक है, न्यूमरेटर कम हो रहा है, डिनोमिनेटर बढ़ता जा रहा है। अब हम एक आ, कोई फ्रैक्शन ले लेते हैं। ठीक है, हम लेते हैं वन बाई टू, न्यूमरेटर कम हो रहा है, वन बाई टू नहीं लेते, टू बाई थ्री ले लेते हैं। ठीक है, टू बाई थ्री ले लेते हैं। न्यूमरेटर कम हो गया, न्यूमरेटर कम हो गया, मान लेते हैं वन हो गया न्यूमरेटर। ठीक है, <clears throat> और डिनोमिनेटर बढ़ गया। ठीक है, डिनोमिनेटर बढ़ गया, फोर हो गया। ठीक है, अगर ऐसा हुआ है, आप कोई भी फ्रैक्शन लेके आप चेक करके देख सकते हैं, कुछ भी हो, अगर न्यूमरेटर कम हो रहा है, डिनोमिनेटर बढ़ता जा रहा है, ठीक है, ऐस, ऐसा चलता है। देखिए, न्यूमरेटर अगर कम हो रहा है ना, तो और तो ओवरऑल फ्रैक्शन की वैल्यू कम होती जा रही है। अगर मैं सिर्फ एन बाई डी लिखूँ, न्यूमरेटर डिवाइड बाई डिनोमिनेटर, ठीक है, डी को फिक्स रख दूँ, ठीक है, और न्यूमरेटर को घटाता जाऊँ, यानी फ्रैक्शन घटता जा रहा है। ठीक है, अब एन को फिक्स रख दूँ और डिनोमिनेटर को बढ़ाता जाऊं तो भी फ्रैक्शन घटता जा रहा है। तो अगर ये दोनों ऑपरेशन साइमल्टेनियसली भी हो रहे हैं, जैसे न्यूमरेटर घटता जा रहा है और डिनोमिनेटर बढ़ता जा रहा है, तो भी फ्रैक्शन की वैल्यू क्या हो रही है, घटती जा रही है और तेजी से घटती जा रही है। ठीक है, और यहाँ से हम चेक भी कर सकते हैं, टू बाई थ्री लगभग पॉइंट सिक्स सेवन आता है, वन बाई फोर कितना होता है, पॉइंट टू फाइव। वैल्यू घट गई न्यूमरेटर घटने से और डिनोमिनेटर बढ़ने से वैल्यू घट गई। और हमेशा ऐसा ही होगा, अगर न्यूमरेटर बढ़ रहा है, न्यूमरेटर घट रहा है और डिनोमिनेटर बढ़ता जा रहा है, तो फ्रैक्शन की वैल्यू घटती जाएगी।
ठीक है। तो यहाँ पे मुझे क्या पता चल रहा है, यहाँ पे ये पता चल रहा है कि जो जेड एस फोर है वो छोटा है जेड एस नॉट से, क्योंकि ये फ्रैक्शन जो है ये घटता जा रहा है, ठीक है, ठीक है। और ये वन से छोटा ही होगा ये पूरा फ्रैक्शन, क्यों होगा? क्योंकि one minus K S E one से छोटा होने वाला है, one plus K S H one से बड़ा होने वाला है, ठीक है। तो ओवरऑल जो भी वैल्यू आएगी one plus K S H, one plus K S H one से बड़ा है, तो वन बाय अगर वन से कोई बड़ी वैल्यू लेता हूँ तो वन से छोटी आती है, ठीक है। और वन से छो-, दो छोटी वैल्यू अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो वो वन से छोटी ही रहती है, तो यानी जेड एस नॉट में एक ऐसी वैल्यू मल्टीप्लाई होने वाली है जो वन से छोटी है। तो इसका मतलब क्या है कि जेड एस फोर जो है वो less than Z S naught है, यानी इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ सर्ज इंपेडेंस कम हो गई। सर्ज इंपेडेंस कम होने का क्या मतलब है, एस आई एल लोडिंग पे क्या फ़र्क पड़ा सर्ज इंपेडेंस कम होने से? एस आई एल फोर निकाले हम तो वो आएगा <clears throat> V L square divide by Z S four या फिर V L square divide by Z S naught into root of one plus K S H divide by root of one minus K S E. अब यहाँ पे न्यूमरेटर बढ़ता जा रहा है, डिनोमिनेटर घटता जा रहा है। इसका इफेक्ट क्या होता है, न्यूमरेटर बढ़ने का और डिनोमिनेटर घटने का साइमल्टेनियस इफेक्ट ये होता है कि जो फ्रैक्शन है वो, वो बढ़ता जाता है, ठीक है। One plus K S H one से बड़ा होने वाला है, one minus K S E one से छोटा होने वाला है, लेकिन डिनोमिनेटर में है। और अगर मैं वन डिवाइड बाय वन से छोटी वैल्यू रखता हूँ तो वो फ्रैक्शन जो है वन से बड़ा होने वाला है, ठीक है। तो जो one plus K S H divide by one minus K S E है ये वन से बड़ा होने वाला है। अगर ये वन से बड़ा है तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं, अ, V L square by Z S naught को एस आई एल नॉट लिख दूँ और मुझे पता चल चुका है कि ये फ्रैक्शन वन से बड़ा है, तो इसका मतलब है कि S I L four is greater than S I L naught, यानी सर्ज इंपिडेंस लोडिंग बढ़ गई। सर्ज इंपिडेंस लोडिंग बढ़ने का क्या इंप्लीकेशन है कि power system stability, power system stability increases, stability बढ़ गई है, ठीक है। अब हमारे पास लास्ट केस है, वो है सीरीज कैपेसिटर और शंट रिएक्टर कंपनसेशन। इसमें, अ, सीरीज में एक, अ, इंडक्टर होगा जैसे होता ही है ट्रांसमिशन लाइन में, सीरीज कैपेसिटर लगेगा, शंट में एक कैपेसिटर और एक इंडक्टर लगेगा, ठीक है। ये सी है, ये एल एस एच है, ठीक है, ये वी आर, ये वी एस, ये एल है, ये सी एस ई है, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें इसका इक्विवेलेंट बनाना है। ये है ग्राउंड, ये है वी आर, ये सी इक्विवेलेंट है, ये एल इक्विवेलेंट है।
ठीक है। अब आ, हमें एल इक्विवेलेंट और सी इक्विवेलेंट की वैल्यू पता है, हम पहले निकाल चुके हैं, तो हम डायरेक्ट लिख देंगे। एल इक्विवेलेंट क्या आता है, एल इक्विवेलेंट आता है L into one minus K S C, ठीक है। और सी इक्विवेलेंट क्या आता है, यहाँ पे सी इक्विवेलेंट आता है C into one minus one minus हाँ के एस एच एल, ठीक है, यही था ना एल एस एच COMPENSATATION में C equivalent one minus K S H L, ठीक है, ठीक है। तो ये आ गया। जेड एस फाइव कितना हुआ, वो हुआ root L equivalent by C equivalent, इसका मतलब है root L by C into root one minus K S C divide by one minus K S H L. अब यहाँ पे न्यूमरेटर घट रहा है और अगर मैं के एस सी की वैल्यू घट मतलब के एस सी की वैल्यू बढ़ाता जाऊँ, के एस सी और के एस एच एल दोनों ज़ीरो से वन में होंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं, क्योंकि वन से बढ़ा तो ये फ्रैक्शन नेगेटिव बन जाएगा, ठीक है। तो दोनों तो वन से आ, क्या होंगे, वन से छोटे ही होंगे, ठीक है, वन से छोटे होंगे, तो ज़ीरो से वन के बीच में रहेंगे के एस सी और के एस एच एल दोनों, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, के एस सी की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे, के एस एच एल की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे, तो न्यूमरेटर जो है वो क्या हो रहा है, वो घटता जा रहा है और डिनोमिनेटर है वो भी घटता जा रहा है, ठीक है। डिनोमिनेटर घटने का मतलब है कि फ्रैक्शन की वैल्यू बढ़ रही है, न्यूमरेटर घटने का मतलब है कि फ्रैक्शन की वैल्यू घट रही है। तो यानी एक इफेक्ट है फ्रैक्शन को घटाने के लिए, एक इफेक्ट है फ्रैक्शन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो अब कौन सा जो जो भी इफेक्ट है, जैसे न्यूमरेटर के घटने का इफेक्ट है, अगर वो ज़्यादा तेज़ है न्यूमरेटर के बढ़ने के इफेक्ट से, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर के घटने के इफेक्ट से, तो फ्रैक्शन की वैल्यू घटेगी, ठीक है। मतलब ये डिपेंड करता है कि कौन सी जो चीज़ है ना वो कितनी छोटी है, ठीक है, न्यूमरेटर ज़्यादा छोटा है कि डिनोमिनेटर ज़्यादा छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि जेड एस फाइव छोटा होगा या बड़ा होगा, छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जेड एस फाइव की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है Z S naught into root one minus K S C divide by one minus K S H L. और इसी हिसाब से हम एस I L five निकालेंगे, ठीक है, एस I L five निकालेंगे तो वो आएगा S I L naught root one minus K S H L divide by one minus K S E, ठीक है। तो COMPENSATATION में हमारे पास बस इतना ही था। Thank you.